गुड आफ्टरनून बच्चों। पिछली वीडियो में हमने शीत युद्ध के बारे में पढ़ा और फिर हमने जाना कि किस तरह से दुनिया शीत युद्ध के समय दो ध्रुवीय हो गई थी। अमेरिका और सोवियत संघ दो गुट बन गए थे और ये लगातार इनमें संघर्ष चलता रहा चलता रहा और लगातार हथियारों की होड़ भी बनी रही। लेकिन हमने देखा कि जो ये गुटबंदी बनी थी, जो दुनिया दो ध्रुवीय हो गई थी तो ये जो इनमें हथियारों की होड़ इत्यादि चलती रही, ये 1945 से लेकर के उन्नीस सौ इक्यानवे तक चली और उन्नीस सौ इक्यानवे में हमने देखा कि उन्नीस सौ नवासी में जो जर्मन की बर्लिन की दीवार थी, वो भी वो भी तोड़ दी गई पूर्वी जर्मनी के लोगों द्वारा और जर्मन का एकीकरण हो गया और जर्मन की दीवार का टूटना एक तरह से सोवियत संघ के विघटन का और इसके साथ साथ जो सोवियत व्यवस्था के विघटन का प्रमुख कारण साबित हुआ और इसके आते आते उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हो गया। पिछली वीडियो में हमने देखा था कि सोवियत संघ के विघटन के अनेक कारण रहे। अब हम इस वीडियो में देखेंगे कि सोवियत संघ के विघटन के क्या-क्या परिणाम हुए। तो हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि सोवियत व्यवस्था जो इतनी शक्तिशाली थी और वो उसका अंत हो गया और उस, उसके विघटन की वजह से क्या-क्या परिणाम निकले, ये हम इस वीडियो में जानने का प्रयास करेंगे। तो सोवियत संघ के विघटन का सबसे बड़ा परिणाम निकला शीत युद्ध के संघर्ष का अंत। यानी जैसा हमने देखा था कि शीत युद्ध में जिस समय कोल्ड वार चल रहा था, शीत युद्ध था, तो दुनिया दो ध्रुवीय थी और इनके बीच में लगातार संघर्ष चल रहा था। दोनों गुट, सोवियत गुट भी और अमेरिका गुट भी विभिन्न देशों को अपनी ओर खींच रहे थे और दुनिया दो ध्रुवीय हो गई थी। यानी दुनिया के अधिकतर देश या तो सोवियत गुट में शामिल हो रहे थे जहां समाजवादी व्यवस्था थी, या फिर अमेरिकन गुट में शामिल हो रहे थे जहां पूंजीवादी व्यवस्था थी। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन के बाद दुनिया एक ध्रुवीय हो गई और जो शीत युद्ध में जो संघर्ष चल रहा था उसका अंत हो गया। दूसरा इसका बड़ा परिणाम यह निकला कि एक ध्रुवीय विश्व अर्थात अमेरिकी वर्चस्व का उदय। हमने देखा था कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1945 के बाद दुनिया दो ध्रुवीय हो गई थी और दो ध्रुवीय व्यवस्था के कारण विश्व के विभिन्न देश अमेरिकी गुट में, नाटो में या सोवियत गुट वार्सा में शामिल हो रहे थे और दोनों गुटों में संघर्ष बढ़ता जा रहा था और दोनों ही गुट अपने आप को शक्तिशाली मानते थे और एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन जब उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हो गया तो दुनिया जो है एक ध्रुवीय रह गई, यानी दो ध्रुवीय व्यवस्था का अंत हो गया। अब विश्व के पटल पर एक ही ध्रुव था, यानी अमेरिकी वर्चस्व, अमेरिका ही एक शक्तिशाली देश रह गया। तो इस तरह से दो ध्रुवीयता का अंत होकर के विश्व जो है एक ध्रुवीय बन गया। तीसरा इसका परिणाम यह निकला कि हथियारों की होड़ की समाप्ति।
यानी पूरे शीत युद्ध में हमने देखा था कि जो दुनिया थी, दो खेमों में बट गई थी और दोनों ही खेमों में हथियारों की होड़ लगी हुई थी। दोनों ही खेमे ज़्यादा से ज़्यादा हथियारों को इकट्ठा कर रहे थे। अनेक घातक हथियारों को इकट्ठा किया गया, मिसाइलों को इकट्ठा किया गया, परमाणु अस्त्र शस्त्रों को इकट्ठा किया गया, क्योंकि दोनों ही देश, दोनों ही खेमे के देश एक दूसरे को आशंका की दृष्टि से देखते थे। उन्हें लगता था एक गुट दूसरे गुट पे कभी भी आक्रमण कर सकता है। परंतु जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो सोवियत संघ के विघटन के साथ ही उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत व्यवस्था, समाजवादी व्यवस्था का भी अंत हो गया और उसके अंत होने पर अमेरिका ही एकमात्र शक्ति बना, बचा तो विश्व में हथियारों की होड़ की समाप्ति भी हो गई। नंबर चार, चौथा जो इसका परिणाम निकला वो था सोवियत खेमे का अंत और पंद्रह नए देशों का उदय। यानी जिस समय सोवियत संघ बना था, जैसा हमने पिछले वीडियो में बताया था कि 1917 में 1917 से पहले सोवियत संघ में जार का निरंकुश शासक था, शासन था और उस शासन के खिलाफ में भारी आवाज़ उठी और बड़ा संघर्ष हुआ और लेनिन के नेतृत्व में बोल्शेविक क्रांति हुई और बोल्शेविक क्रांति के बाद जार के निरंकुश शासन को उखाड़ फेंका गया और सोवियत संघ में समाजवादी व्यवस्था की स्थापना की गई। तो सोवियत संघ में पंद्रह गणराज्य थे, उनको मिलाकर के सोवियत संघ बना, यूनाइटेड सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक बना। तो ये पंद्रह देश जो थे ये सोवियत संघ में शामिल थे और सोवियत संघ बड़ा विशाल और शक्तिशाली जो है राज्य बना। परंतु जब उन्नीस सौ इक्यानवे के आते आते इन पंद्रह देशों में भी असंतोष की भावना का उदय हुआ, जिसके विभिन्न कारण थे, और राष्ट्रवादी भावना का भी उदय हुआ। इनका सो इनका समाजवादी व्यवस्था से मोहभंग हो गया था और इन्होंने भी सोवियत संघ में, सोवियत संघ और समाजवादी व्यवस्था के खिलाफ संघर्ष करना शुरू किया। और सोवियत संघ के टूटने के बाद ये पंद्रह देश जिनको मिलकर के सोवियत संघ बना था अलग अलग हो गए और एक तरह से जो सोवियत संघ एक देश था वो पंद्रह हिस्सों में बट गया और पंद्रह नए देशों का उदय हुआ। नंबर पाँच, रूस सोवियत संघ का उत्तराधिकारी बना। अब जिस समय सोवियत संघ था उस समय सोवियत संघ जो सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य सोवियत संघ था, अब जब सोवियत संघ के टूटने के बाद में पंद्रह नए देश बन गए तो रूस जो है, रूस उनमें से सबसे बड़ा था और रूस को सुरक्षा परिषद में और यूएनओ में भी सोवियत संघ के उत्तराधिकारी के रूप में स्वीकार कर लिया गया। और एक तरह से देखा जाए तो सोवियत संघ का नेतृत्व रूस ने किया और सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य की हैसियत भी रूस को ही प्राप्त हो गई। तो रूस ने एक तरह से सोवियत संघ का स्थान ग्रहण किया।
नंबर छठा जो परिणाम निकला वो है विश्व राजनीति में शक्ति संबंध परिवर्तित हो गए। अब विश्व राजनीति में शक्ति संबंध किस तरह से परिवर्तित हो गए? सोवियत संघ के विघटन और शीत युद्ध की समाप्ति के कारण विश्व की राजनीति में नए समीकरण बनने लगे। भारत अन्य लोकतांत्रिक देशों की तरह विश्व की एकमात्र महाशक्ति अमेरिका की तरफ और मजबूती से मित्रता करने के लिए बढ़ता गया। जैसा हम देखते हैं कि पहले जो है भारत का झुकाव शीत युद्ध से पहले सोवियत संघ की तरफ ज़्यादा था, परंतु अब जब सोवियत संघ का विघटन हो गया और अमेरिका एकमात्र शक्ति बनी तो भारत ने अमेरिका की ओर दोस्ती का हाथ बढ़ाया और अमेरिका की से भी अनेक समझौते किए। और जैसा कि हम जानते हैं कि विश्व राजनीति में कोई भी स्थायी शत्रु या मित्र नहीं होता, उसमें राष्ट्रहित ही सर्वोपरि होते हैं। अमेरिका अब एकमात्र शक्ति रह गया था, इसलिए उसे किसी प्रतिद्वंदी की चिंता नहीं थी। विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व व्यापार संगठन जैसी संस्थाओं का उपयोग अमेरिका और अन्य विकसित देशों द्वारा उन नीतियों को लागू करने के लिए किया जाता है जो उनके हित में होती हैं। इतना ही नहीं, संयुक्त राष्ट्र संघ तथा सुरक्षा परिषद पर भी अमेरिका का वर्चस्व स्थापित हो गया है। अमेरिका ने अब अपने राष्ट्रीय, आर्थिक और सामाजिक हितों की पूर्ति के लिए उन देशों के साथ मधुर संबंध बनाने शुरू कर दिए जो कभी सोवियत गुट में थे। अब इसका एक सातवां परिणाम क्या निकला? समाजवादी विचारधारा पर प्रश्न चिन्ह या पूंजीवादी उदारवादी व्यवस्था का वर्चस्व। शीत युद्ध दो विचारधाराओं का संघर्ष माना जाता था, जो पूंजीवादी और समाजवादी विचारधाराएं थी। सोवियत संघ के विघटन ने, जो मुख्य रूप से उसकी अर्थव्यवस्था की कमजोरी के कारण हुआ था, अब समाजवादी देशों में बाजार पर आधारित अर्थव्यवस्था को ही उचित समझा जाने लगा। भारत द्वारा भी 1990 के बाद उदारीकरण की नीति अपनाई गई और निजीकरण व स्वतंत्र व्यापार और स्पर्धा के तत्वों को महत्व दिया गया। तो इस तरह से हम देखते हैं कि सोवियत संघ के विघटन के बहुत ही गंभीर परिणाम निकले। अब इन परिणामों में एक है जो सबसे ज़्यादा बच्चों आता है, वो है शॉक थेरेपी। तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि शॉक थेरेपी क्या है, शॉक थेरेपी की क्या विशेषताएं हैं और शॉक थेरेपी के क्या परिणाम निकले। तो इस पर बच्चों हर बार जो बोर्ड की परीक्षा है उसमें शॉक थेरेपी पे लॉन्ग क्वेश्चन या मीडियम क्वेश्चन, कोई ना कोई क्वेश्चन भी जरूर आता है। तो पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि शॉक थेरेपी है क्या। तो बच्चों, शॉक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ है आघात पहुंचाकर उपचार करना।
वस्तुतः सोवियत व्यवस्था की असफलता के बाद सामने आए शोक थेरेपी विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय कोष, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित एक मॉडल है, जिसके अंतर्गत पूंजी व्यवस्था को अपनाया तथा पश्चिमी देशों से जोड़ा गया। शोक थेरेपी से साम्यवादी अर्थव्यवस्था में पूरी तरह से बदलाव लाने की प्रक्रिया अपनाई गई। राज्य के नियंत्रण के स्थान पर अब निजीकरण और व्यावसायिक स्वामित्व के ढांचे की बात पर बल दिया गया। मुक्त व्यापार को जरूरी माना गया। साथ ही मुद्राओं की आपसी परिवर्तनीयता तथा वित्तीय खुलेपन को महत्व दिया गया। रूस ने मध्य एशिया के गणराज्य और पूर्वी यूरोप के देशों में इस मॉडल को अपनाया। अतः सोवियत संघ के विघटन के बाद सोवियत संघ के गणराज्य समाजवादी व्यवस्था से लोकतांत्रिक पूंजीवाद पूंजीवादी व्यवस्था तक के संक्रमण से गुजरे। यहाँ तक कि सोवियत संघ के देशों को भी इस मॉडल के अंतर्गत एक दूसरे से न जोड़कर पश्चिमी देशों से जोड़ा गया। यह वह स्थिति थी जब इन देशों को इस एक प्रकार की व्यवस्था से हटाकर दूसरी प्रकार की पूंजीवादी व्यवस्था को जोड़ा गया। 1990 में यह मॉडल शोक थेरेपी अपनाया गया। वास्तव में पूर्व साम्यवादी देश, देशों द्वारा अपनाई जाने वाली शोक थेरेपी अथवा लोकतांत्रिक पूंजीवाद की व्यवस्था थी। संक्षेप में हम कहें तो शोक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ है आघात पहुंचाकर उपचार करना। साम्यवाद के पतन के बाद सोवियत संघ के गणराज्यों को विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित साम्यवाद से पूंजीवाद की ओर संक्रमण यानी परिवर्तन के मॉडल को अपनाने को कहा गया। इसे ही शोक थेरेपी कहते हैं। तो अब हमें यह भी जानना जरूरी है कि शोक थेरेपी की मुख्य विशेषताएं क्या हैं। तो अब हम देखेंगे कि शोक थेरेपी की मुख्य विशेषताएं क्या हैं। तो जो शोक थेरेपी की मुख्य विशेषताएं हैं, पहला है मिल्कियत का प्रमुख रूप निजी स्वामित्व। ये इसकी पहली विशेषता है। तो बच्चों, जैसा कि हम जानते थे कि जो साम्य समाजवादी व्यवस्था थी जिसका नेतृत्व सोवियत संघ कर रहा था, उसमें उत्पादन और वितरण के साधनों पर राज्य का ही अधिकार था। किसी भी व्यक्ति की निजी संपदा नहीं थी, निजी संपत्ति नहीं थी। लेकिन जब समाजवादी व्यवस्था समाप्त हो गई, सोवियत संघ का विघटन हो गया, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक के, के नेतृत्व में इन सभी देशों को पूंजीवादी व्यवस्था से जोड़ा गया, पूंजीवादी व्यवस्था की ओर लाया गया। तो इसी संक्रमण काल को जैसे हमने कहा शोक थेरेपी कहते हैं। तो जब शोक थेरेपी, तो इसके अंतर्गत जब इन्हें पूंजीवादी व्यवस्था से जोड़ा गया तो इसमें जो, जो सामाजिक स्वामित्व वाली बात थी, यानी जो उत्पादन और वितरण के साधनों पर राज्य का स्वामित्व था, वो समाप्त कर दिया गया और संपत्ति की निजी स्वामित्व की धारणा को अपनाया गया। यानी अब ये हो गया कि हर व्यक्ति की अपनी निजी निजी संपत्ति होगी, निजी फैक्ट्रियां होगी और उस पर राज्य का कोई अधिकार नहीं होगा।
तो ये था मिल्कियत का प्रमुख रूप, निजी स्वामित्व। दूसरी इसकी विशेषता थी राज्य की संपदा का निजीकरण, यानी जो उत्पादन और वितरण के सभी साधनों पर, फैक्ट्री, कृषि सभी पर जो राज्य का नियंत्रण था, सोवियत संघ के विघटन के बाद जब ये देश पूंजीवाद की ओर अग्रसर हुए और उन्हें पूंजीवादी व्यवस्था में लाया गया तो राज्य की संपदा का निजीकरण कर दिया गया, यानी वो निजी हाथों में चली गई। अब राज्य का उस पर स्वामित्व नहीं था। नंबर तीन, तीसरी विशेषता है सामूहिक फार्म की जगह निजी फार्म। सोवियत व्यवस्था के अंतर्गत जो समाजवादी व्यवस्था अपनाई गई सोवियत संघ के अंतर्गत, तो उस समय सामूहिक खेती होती थी, सामूहिक फार्म थे और वो राज्य के अधीन ही सारे फार्म थे और व्यक्तियों को उसमें कार्य करना पड़ता था, उन्हें अपनी क्षमता के अनुसार कार्य करना पड़ता था और उनकी आवश्यकता के अनुसार उन्हें वेतन मिलता था। लेकिन सोवियत संघ के विघटन के बाद सामूहिक फार्म व्यवस्था को, सामूहिक खेती को तिलांजलि दे दी गई और जब उनको पूंजीवाद की ओर लाया गया शोक थेरेपी के अंतर्गत, तो सामूहिक फार्म की व्यवस्था को समाप्त करके निजी फार्म की व्यवस्था हो गई, यानी अब व्यक्ति का कृषि पर अपना निजी अधिकार था। नंबर चार, मुक्त व्यापार व्यवस्था को अपनाना। अब जैसा कि हमने बताया कि सोवियत संघ में जो समाजवादी व्यवस्था थी उसमें उत्पादन और वितरण के साधनों पर राज्य का ही अधिकार था। क्या उत्पादन करना है, कितना करना है, कैसे करना है, ये अधिकार राज्य का ही था। लेकिन सोवियत संघ के विघटन के बाद मुक्त व्यापार व्यवस्था को अपनाया गया, यानी पूंजीवाद के अंतर्गत मुक्त व्यापार व्यवस्था होती, यानी जहाँ जो वस्तु की कीमत है वो मांग और पूर्ति के आधार पर निश्चित होती है और व्यक्ति कितना भी उत्पादन कर सकता है उस पर राज्य का अधिकार नहीं होता और बाजार की शक्तियों द्वारा ही वस्तु की कीमत तय होती है। तो मुक्त व्यापार व्यवस्था को अपनाया गया। अब राज्य का व्यापार पर से नियंत्रण समाप्त कर दिया गया। नंबर पांचवी शोक थेरेपी की विशेषता है मुद्राओं की आपसी परिवर्तनीयता, यानी जब पूंजीवाद के अंतर्गत इन सबको लाया गया, सोवियत संघ के सभी गणराज्यों को पूंजीवाद में के अंतर्गत लाया गया, तो इसमें मुद्राओं की आपसी परिवर्तनीय परिवर्तनीयता को भी स्वीकार किया गया। यानी जब सोवियत व्यवस्था थी तो सोवियत संघ की जो मुद्रा थी रूबल, यानी हर चीज़ का जो भुगतान था वो रूबल में ही उनमें आपस में होता था, दूसरी मुद्रा को स्वीकार नहीं कर किया जाता था। लेकिन पूंजीवादी व्यवस्था के अंतर्गत आने आने के बाद में मुद्राओं की आपसी परिवर्तनीयता को भी स्वीकार किया गया, यानी रूबल का डॉलर के साथ या अन्य जो आपस में पूंजीवादी देशों की मुद्राएँ थी तो उनकी आपस में परिवर्तनीयता को मान्यता दी गई, यानी वो अपनी मुद्रा में भी भुगतान कर सकते थे।
जैसा बच्चों हम देखते हैं कि अब हम विश्व में व्यापार करते हैं तो अब हर एक देश की अपनी मुद्रा है, भारत की रुपया है, अमेरिका की डॉलर है, रूस की रूबल है, जो यूरोपियन कंट्री यूरो भी है, तो सब अपनी अपनी मुद्राओं में भुगतान कर सकते हैं। ये बात अलग है कि हर मुद्रा की अपनी वैल्यू है और उसकी एक्सचेंज वैल्यू के अनुसार ही उसकी भुगतान होती है। जैसा कि हम देखते हैं कि अब डॉलर के मुकाबले यानी सत्तर रुपये का एक डॉलर है, तो उसी हिसाब से उसकी जो व्यापार करते हैं तो उसी हिसाब से उसकी वैल्यू लगाई जाती है। नंबर छः, जो छठी विशेषता है वो है पश्चिमी देशों की आर्थिक व्यवस्था से जुड़ाव। यानी शोक थेरेपी के अंतर्गत जब इन देशों को समाजवादी व्यवस्था से पूंजीवादी व्यवस्था से जोड़ा गया तो तो पश्चिमी देशों की आर्थिक व्यवस्था से भी इनका जुड़ाव हो गया। तो पश्चिमी अर्थव्यवस्था के कारण के लिए के प्रति इतने आकर्षित भी हुए थे उसकी चमक दमक देख करके, तो उससे इन्हें जोड़ दिया गया। और पश्चिमी व्यवस्था के अंतर्गत जो उत्पादन करने के लिए नई टेक्नोलॉजी, नई टेक्निक, नए बाजार थे, उसका भी इन्हें लाभ मिला। तो पूंजीवाद के अतिरिक्त किसी भी वैकल्पिक व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया गया। ये इसकी मुख्य विशेषता थी कि पूंजीवाद को ही अपनाया गया। अब हम देखेंगे कि क्या ये ऐसा लगता है आपको कि भी जो शोक थेरेपी है, अब देखने में ऐसा लगता है कि भी जो सोवियत संघ के गणराज्य थे वो समाजवादी व्यवस्था से पूंजीवादी व्यवस्था की ओर अग्रसर हुए, उनको परिवर्तन परिवर्तित करके पूंजीवाद में ला, लाया गया, पूंजीवादी व्यवस्था अपना ली गई, अप, अपनाई गई उनके द्वारा। तो एक एकदम हमें देखने से ऐसा लगता है भाई ये तो उनका एक तरह से भाग्य उदय हो गया होगा, शायद जो है वो काफ़ी विकसित हो गए होंगे, शायद उनकी सारी समस्याएँ सोल्व हो गई होंगी। तो क्या वास्तव में ऐसा हुआ? तो ये हम जानेंगे शोक थेरेपी के परिणाम। जब हम शोक थेरेपी के परिणाम देखेंगे तब हमें पता लगेगा कि भाई वास्तव में इससे फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ। तो शोक थेरेपी के जब हम परिणाम देखेंगे तो उसमें पहला परिणाम है पूर्णतया असफल, रूस का औद्योगिक ढांचा चरमरा गया। अब इसमें क्या था कि अधिकतर देशों में पूरा औद्योगिक ढांचा तो पहले पूर्ण रूप से सरकार के नियंत्रण तथा स्वामित्व में था, जैसे रूस के जितने भी गणराज्य थे या समाजवादी व्यवस्था के जो देश थे उनमें सरकार के नियंत्रण में था, वो अस्त व्यस्त हो गया क्योंकि इसे निजी हाथों में बेचा गया और वह तुरंत इसका उचित प्रबंध ना कर सका। सरकार द्वारा नियंत्रित उद्योगों द्वारा तैयार किया गया माल सस्ते दामों पर बेचा गया। इसी प्रकार उद्योगों के निजीकरण में उद्योगों तथा औद्योगिक संस्थाओं को भी कम कीमत पर बेचा गया, क्योंकि उन कारखानों तथा औद्योगिक संस्थानों के मूल्य का निर्धारण बाजार भाव पर हुआ, सरकार द्वारा नहीं। यह निजीकरण इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल के नाम से जाना जाता है। इस पर भी क्वेश्चन आता है कि भी जो शोक थेरेपी है इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल क्यों कहा जाता है? इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल इसीलिए कहा जाता है कि शोक थेरेपी के अंतर्गत जो सोवियत संघ के अपने उद्योग धंधे थे, जो राज्य नियंत्रित उद्योग धंधे थे, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ थी, तो जब इन्हें पूंजीवाद में लाया गया तो इन सबको बिल्कुल औने पौने दामों में निजी उद्योगपतियों को बेच दिया गया। तो इसीलिए इसे इतिहास के सबसे बड़ी गैराज सेल के नाम से भी जाना जाता है। इसने प्रत्येक देश की अर्थव्यवस्था को चकनाचूर कर दिया। शोक थेरेपी के अंतर्गत उद्योगों को सरकार के हाथों के स्थान पर निजी हाथों या कंपनियों में सौंपा गया। इससे उद्योगों की कीमत कम आकी गई और उन्हें कम से कम व सस्ते दामों में बेचा गया। धन की आवश्यकता के कारण काला बाजारियों को बेचा गया। इससे मुद्रास्फीति बढ़ी। मुद्रास्फीति यानी महँगाई बढ़ी। रूसी मुद्रा के मूल्य में गिरावट आई, यानी उसका डीवैल्यूएशन हो गया। इसके अलावा शोक थेरेपी का अगला परिणाम है रूसी मुद्रा रूबल में गिरावट। तो जैसा भी हमने बताया कि जो रूस की जो मुद्रा थी, रूबल थी, पहले वो छाई हुई थी, उसकी अपनी कीमत थी, उसकी काफ़ी वैल्यू थी, लेकिन जब ये पूंजीवाद, जब सोवियत संघ का विघटन हो गया और पंद्रह गणराज्य बन गए और इन सबको पूंजीवादी व्यवस्था के अंतर्गत लाया गया, तो जो रूसी मुद्रा थी उसका जो जो रूबल थी उसमें काफ़ी गिरावट आ गई, उसका काफ़ी डीवैल्यूएशन हो गया। मुद्रा में गिरावट क्या होती है, यानी पहले जिस जो, जो मुद्रा जो रूबल थी वो जितना सामान खरीद सकती थी अंतर्राष्ट्रीय पटल पर, अब वो उससे कम, उसको उसके लिए और ज़्यादा मुद्रा की जरूरत पड़ेगी, यानी उतनी वैल्यू उसकी नहीं रही। जैसे भारत का है कि भाई हम देखते हैं कि डॉलर के साथ कभी, जैसे किसी समय जब भारत आज़ाद हुआ था तो एक डॉलर और एक रुपया बराबर था, और आज जो है रुपये की डीवैल्यूएशन होते हुए सत्तर रुपये का एक डॉलर है। यानी पहले जो हम एक रुपये में एक डॉलर के बराबर की चीज़ ले सकते थे, अब जो है उतनी हमें सत्तर रुपये खर्च करने पड़ेंगे। तो ये है डीवैल्यूएशन। तो रूसी मुद्रा की रूबल में गिरावट आई। नंबर तीसरा परिणाम निकला शोक थेरेपी का, समाज कल्याण की पुरानी व्यवस्था का नष्ट हो जाना। तो जैसा हमने देखा कि जो सोवियत संघ था, जो समाजवादी व्यवस्था थी, तो सोवियत संघ में समाजवादी व्यवस्था के अंतर्गत अनेक समाज कल्याणकारी योजनाएँ थी, जैसे सभी को मुफ्त शिक्षा थी, सभी को स्वास्थ्य की मुफ्त सुविधा थी, और इसके साथ साथ कोई बेरोजगारी नहीं थी, सभी को रोजगार की गारंटी थी, सबको एक न्यूनतम जीवन स्तर की सुविधाएँ प्राप्त थी। लेकिन जब ये व्यवस्था नष्ट हो गई और पूंजीवाद को अपना लिया गया तो ये सारी व्यवस्था समाप्त हो गई और जो समाज कल्याण के अंतर्गत लोगों को जो विभिन्न तरह की जो छूटें और सुविधाएँ मिली हुई थी उसका बिल्कुल अंत हो गया।
और इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि निजीकरण के कारण ही भूतपूर्व सोवियत संघ के गणराज्यों के अमीर तथा गरीब लोगों के बीच असमानता और अधिक हो गई और पुराना व्यापारिक ढांचा तो नष्ट हो ही गया, परंतु इसके स्थान पर कोई वैकल्पिक ढांचा नहीं दिया गया। शोक थेरेपी से एकदम तो पूर्व सोवियत संघ के खेमे के देशों की अर्थव्यवस्था चरमरा गई और लोगों को बेहतर जीवन की अपेक्षा बर्बादी का सामना करना पड़ा। नंबर चौथा परिणाम निकला, नब्बे प्रतिशत उद्योगों को निजी हाथों या कंपनियों को कम दामों औने पौने दामों में बेचा गया, जिसे इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल कहा जाता है। ये हमने आपको बता ही दिया। नंबर पाँच, आर्थिक विषमता बढ़ी, यानी डिस्पैरिटी, असमानता में वृद्धि हुई, यानी अमीर और अमीर होते चले गए और गरीब और गरीब होते चले गए और उनके सामने बड़ी विकट समस्या उत्पन्न हो गई गरीब लोगों को, गरीब लोगों के सामने, क्योंकि समाजवादी व्यवस्था के अंतर्गत उन्हें रोजगार की गारंटी थी, मुफ्त शिक्षा थी, मुफ्त स्वास्थ्य सेवाएँ थी, तो इन सबको समाप्त कर दिया गया, तो उनका जीवन बहुत ही कष्ट में हो गया। नंबर छः, खाद्यान्न संकट हो गया, यानी खाद्यान्न संकट का उत्पन्न होना। खाद्यान्न संकट कैसे उत्पन्न हुआ? भाई पहले सभी को, क्योंकि राज्य आधारित अर्थव्यवस्था थी, उत्पादन के साधनों पर राज्य का नियंत्रण था, कृषि का भी सामूहिकरण था, तो राज्य की ओर से गारंटी थी, तो खाद्यान्न की किसी भी प्रकार की समस्या नहीं थी, लोगों को भोजन की कोई समस्या नहीं थी। लेकिन जब पूंजीवादी व्यवस्था के अंतर्गत सोवियत खेमे के देशों को लाया गया तो खाद्यान्न का भी संकट उत्पन्न हो गया, क्योंकि अब जिसकी जेब में पैसे थे वही खरीद सकता था, कोई किसी भी तरह की सामाजिक सुरक्षा किसी के पास नहीं थी। तो रूस के बहुत से गणराज्यों में विद्रोह भी उत्पन्न हुए और खाद्यान्न का भारी संकट उत्पन्न हुआ। नंबर सात है माफिया वर्ग का उदय। माफिया वर्ग का भी उदय हुआ। निजीकरण और पूंजीवादी व्यवस्था के अपनाए जाने से अमीर गरीब का तो भेद बढ़ा ही, एक माफिया वर्ग भी खड़ा हो गया जिसने इस वर्ग, इस व्यवस्था का, इस परिवर्तन का लाभ उठाया और इससे इसने अपने स्वार्थ सिद्ध किए और गरीबों को इससे बहुत ही ज़्यादा हानि हुई। नंबर आठ, कमज़ोर संसद व राष्ट्रपति की अधिक शक्तियाँ, जिससे सत्तावादी राष्ट्रपति शासन। अब कमज़ोर संसद कैसे? जब ये पंद्रह देश बन गए सोवियत संघ के विघटन के बाद, तो इन देशों के नए संविधान बिना अधिक सोच विचार करके तैयार किए गए। अधिकतर देशों में ना तो पूर्ण रूप से अमेरिकन प्रणाली को और ना ही पूर्ण रूप से संसदीय प्रणाली को अपनाया गया। अधिकतर देशों में राष्ट्रपति के पद की व्यवस्था की गई और उसे बहुत अधिक शक्तियाँ दे दी गई।
इसका परिणाम ये निकला कि इन देशों में संसद की संस्था कमज़ोर बनकर रह गई और राष्ट्रपति पर अंकुश लगाने, लगाए जाने के प्रावधान नहीं किए गए। कई देशों में राष्ट्रपति सत्तावादी बन गए और लोकतंत्र के सिद्धांतों की अवहेलना हुई। उदाहरण के तौर पर तुर्कमेनिस्तान तथा उज्बेकिस्तान में दस वर्षों के लिए राष्ट्रपति की नियुक्ति की गई। बाद में उनके कार्यकाल को अगले दस वर्षों तक भी बढ़ावा दिया गया, यानी बढ़ा दिया गया। तो इस तरह से हमने देखा कि जो शोक थेरेपी थी, उसके अनेक ही गंभीर परिणाम निकले। अब बच्चों हम देखेंगे कि शोक थेरेपी के साथ ही तनाव और संघर्ष के एक लंबे दौर का आरंभ हुआ। दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत व्यवस्था के विघटन के बाद स्वतंत्र हुए देशों को गृह युद्ध, हिंसा, मानवाधिकार उल्लंघन, अलगाववाद जैसी समस्याओं से अब तक जूझना पड़ रहा है। इसके साथ ही विदेशी ताकतों के हस्तक्षेप में इसका एकमात्र अपवाद पूर्व चेकोस्लोवाकिया को माना जा सकता है, जो शांतिपूर्वक दो देशों चेक और स्लोवाकिया में बट गया। अब कहाँ कहाँ तनाव और संघर्ष का दौर शुरू हुआ जो सोवियत संघ के गणराज्य थे। नंबर वन, चेचन्या और दागिस्तान में अलगाववाद। रूस के दो गणराज्यों चेचन्या और दागिस्तान में हिंसक अलगाववादी आंदोलन चले। मास्को ने चेचन विद्रोहियों से निपटने के जो तरीके अपनाए और जिस गैर जिम्मेदाराना तरीके से सैन्य बमबारी को बमबारी की, उसमें मानवाधिकारों का व्यापक उल्लंघन हुआ। नंबर दो, तजाकिस्तान में गृह युद्ध। मध्य एशिया में स्थित तजाकिस्तान 10 वर्षों यानी 2001 तक गृह युद्ध की चपेट में रहा। इस पूरे क्षेत्र में कई सांप्रदायिक संघर्ष चल रहे हैं। अजरबैजान का एक प्रांत नगरनो कराबाख है। यहाँ के कुछ स्थानीय अर्मेनियाई अलग होकर अर्मेनिया से मिलना चाहते हैं। जॉर्जिया में दो प्रांत स्वतंत्रता चाहते हैं और गृहयुद्ध लड़ रहे हैं। यूक्रेन, किर्गिस्तान तथा जॉर्जिया में मौजूदा शासन को उखाड़ फेंकने के लिए आंदोलन चल रहे हैं। नंबर तीन, विदेशी शक्तियों की रुचि। मध्य एशियाई गणराज्यों में पेट्रोलियम संसाधनों का विशाल भंडार है। यह क्षेत्र रूस, चीन और अफगानिस्तान से सटा है तथा पश्चिमी एशिया से नज़दीक है। 11 सितंबर 2001 की घटना के बाद अमेरिका इस क्षेत्र में सैनिक ठिकाना बनाना चाहता था। उसने किराए के ठिकाने, किराए पर ठिकाने हासिल करने के लिए मध्य एशिया के सभी राज्यों को भुगतान किया और अफगानिस्तान तथा अफगानिस्तान तथा इराक में युद्ध के दौरान इन क्षेत्रों में अपने विस्तार को बढ़ाने की अनुमति ली। रूस इन राज्यों को अपना पड़ोसी तथा मित्र राष्ट्र मानता है और उसका मानना है कि इन राज्यों को रूस के प्रभाव में रहना चाहिए। खनिज तेल जैसे संसाधनों की मौजूदगी के कारण चीन के व्यापारिक हित भी इस क्षेत्र से जुड़े हैं। नंबर जो चौथा है, तनाव और संघर्ष के दौर में हम देखेंगे युगोस्लावियाई क्षेत्र में अलगाववाद। साम्यवादी व्यवस्था के विघटन की सबसे अधिक मार पूर्व युगोस्लाविया के देशों को झेलनी पड़ रही है। बाल्कन क्षेत्र के निवासियों ने उन्नीस सौ इक्यानवे में इस देश का विघटन कर दिया, जिसके स्थान पर कई नए देश युगोस्लाविया के विघटन के बाद Serbia, Bosnia Herzegovina, Slovenia, Croatia, Macedonia और अब मोंटेनिग्रो बने। वे सभी देश किसी न किसी रूप में इस समय गृह युद्ध की पीड़ा झेल रहे हैं। इसमें से सबसे अधिक विस्फोटक स्थिति सर्बिया के कोसोवो में है। तो बच्चों, हम देखते हैं कि सोवियत संघ के विघटन के अनेक गंभीर परिणाम निकले, ये हमने जाना, और शोक थेरेपी, उसकी विशेषताएं, उसके परिणाम, ये भी हमने जाने, और ये भी हमने देखा कि सोवियत संघ के विघटन के कारण जो उसके गणराज्य थे उसमें कितना संघर्ष का लंबा दौर चला। तो बच्चों, अब इसके बाद में इससे संबंधित आप जो है एनसीईआरटी की बुक में भी इस लेसन को बड़े ध्यान से पढ़िए और इसे समझने की कोशिश करिए कि सोवियत संघ का विघटन कैसे हुआ, सोवियत संघ के विघटन के क्या कारण थे, क्या उसके परिणाम निकले, शोक थेरेपी क्या है, शोक थेरेपी की क्या विशेषताएं हैं, और ये हमने आपको वीडियो के माध्यम से भी समझाया। और इसे और अच्छी तरह से समझने की कोशिश कीजिए। और इससे रिलेटेड कोई भी आपका क्वेश्चन है, कुछ भी आपका आशंका है, कोई भी डाउट है, तो आप इस विषय में मुझे कभी भी फ़ोन करके किसी भी माध्यम से व्हाट्सएप पे, फ़ोन के द्वारा, ग्रुप में क्वेश्चन डाल करके कभी भी मुझसे इस बारे में कुछ भी पूछ सकते हैं। और इसके साथ साथ नीचे भी अपना वीडियो के साथ साथ अपना व्यू जानने के लिए उसमें भी चैटिंग बॉक्स में जा कर के भी आप कुछ भी पूछ सकते हैं। धन्यवाद।